नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सबका आज के इस सेशन में। अभी तक हम रिएक्शन टाइप्स के बारे में बात कर चुके हैं, चाहे वो एडिशन रिएक्शन हो, एलिमिनेशन रिएक्शन हो, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन हो या न्यूक्लियोफिलिक एडिशन हो, और सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन SN1 SN2 के विषय में भी जानकारी ले चुके हैं। आ गया है जेईई मेंस। आइए आराम से बैठ के इसके आगे की कहानी शुरू करते हैं। अब बच्चों आज की बात करते हैं इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन के साथ। आज काफ़ी रिएक्शंस के ऊपर बात होने वाली है। एल्डोल की ऑलरेडी कर चुका हूं, कैनिजेरो की आज करने वाला हूं और कुछ सवाल क्लास में कराने वाला हूं जिनकी जरूरत पड़ेगी आपके कॉम्पिटेटिव टेस्ट के अंदर। तो कमर कस के बैठ जाओ। रात है मैं जानता हूं, ठंड है मैं जानता हूं, तकलीफ है मैं जानता हूं, लेकिन फिर भी करना पड़ेगा। कुछ बनना है तो करना पड़ेगा। धूम मूवी के अंदर कहते हैं ना वो जॉन अब्राहिम साहब उदय चोपड़ा जी से, उदय चोपड़ा से जॉन अब्राहिम कहते हैं कि कल सुबह पाँच बजे आप मुझे मिल जाना, पाँच या छः बजे। तो उदय चोपड़ा जी कहते हैं इतनी सुबह तो मैं उठता ही नहीं। तो वो उनसे कहता है, जॉन अब्राहिम कहता है उदय चोपड़ा जी से कि भाई साहब आपकी ज़िंदगी बदलने वाली, आपको तो बदलना ही पड़ेगा। तो अगर ज़िंदगी बदलनी है तो खुद को तो बदलना पड़ेगा, आइए बैठना पड़ेगा। तो इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन की जब बात करता हूं तो बेंजीन एक न्यूक्लियोफाइल है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा है। कॉमन सेंस की बात करेंगे, कोई ज़्यादा बहुत डिटेल नहीं, लेकिन एक चीज़ समझेंगे कि इसके पास इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा दिख रही है, तो क्या क्या ये किसी और न्यूक्लियोफाइल को अपनी तरफ आने देगा? नहीं, खुद इलेक्ट्रॉन रिच है, किसी और के साथ क्यों आएगा? यानी अगर मैं ध्यान से देखूं तो इस पे छह एच लगे हैं, किसी को आना है तो H plus को हटाना होगा और H plus को सब्स्टिट्यूट करना है, और H plus क्या है? एक इलेक्ट्रोफाइल। तो यहां पर होता है बच्चों electrophilic substitution. But electrophile generate कैसे होगा? सवाल तो ये भी बहुत तगड़ा है। इलेक्ट्रोफाइल को हम जनरेट कैसे करेंगे, कैसे हम बनाएंगे, आइए जरा समझते हैं। मान लीजिए यहां पर है CH3Cl। अब मुझे बनाना है इस बेंजीन से टोलुइन। अब बच्चों बड़ी कमाल की बात है, बेंजीन से बनाना है टोलुइन तो बेंजीन पे लगाना पड़ेगा CH3 और वहां लगाना पड़ेगा CH3 plus.
कैसे लगाएंगे दोस्तों, सी एच थ्री प्लस कैसे लगाएंगे, आइए जरा देखते हैं। यहां डाल दीजिए anhydrous A L C L three. Anhydrous A L C L three एक लुईस एसिड है। Lewis acid electron deficient species होते हैं, उन्हें इलेक्ट्रॉन चाहिए होते हैं, भूखे होते हैं वो इलेक्ट्रॉन के। तो बच्चों यहाँ पर सी एच थ्री सी एल था, एक बॉन्ड सी का सी एल के साथ था, A L C L C कहता है ये सी एल हमें दे दो ठाकुर विद बॉन्ड। यानी देखो जरा ध्यान से, ए एल ये कहता है लाओ मुझे दो ये क्लोरीन विद बॉन्ड, और A L C L four minus बनाकर निकल जाता है। मेरे बच्चों जैसा ही ऐसा होता है तो बेचारा सी प्लस रह के रह जाता है। हेट्रोलिटिक क्लीवेज हुई है, एक माइनस आयन निकल गया और एक प्लस आयन यहां पर लग गया। सी एच थ्री देखता है कि भैया बेंजीन तो छः छः एच प्लस लेके बैठा है, यानी एच लेके बैठा है, उसको लात मार के भगा सकता हूं प्लस हटा के। तो ये सी एच थ्री प्लस इस एच प्लस को यहां से हटा देगा और खुद जाके लग जाएगा। क्योंकि ये एक एरोमेटिक कंपाउंड पे हुआ है इसलिए इसको एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन कहा जाता है, क्योंकि इलेक्ट्रोफाइल्स का हुआ है कि एक सी एच थ्री प्लस ने एच प्लस को अपनी जगह से हटा दिया है, तो ये इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन हुआ है। क्योंकि बेंजीन पे एल्काइल ग्रुप लगा है, इसे फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन भी कहा जाता है। बहुत ही सिंपल शब्दों में है। अब बच्चों अगर मैं आपसे एक सवाल आज पूछूं सबसे पहले कि मेरे बच्चे यहां मैंने सी एल टू डाला है एच टू ओ के साथ, तो क्या बनेगा? सोचो एक मिनट। अभी हम सब्स्टिट्यूशन देख रहे थे और अभी हम एडिशन पे आ गए। क्लास में मैं ऐसे जंप करूंगा between the concept, because JEE main की क्लास लेने बैठे हो, सीबीएसई की नहीं, तो रेडी रहना है। दोस्तों क्या हो सकता है, इस H पे पोलैरिटी है, H plus है, और यहाँ पर Cl माइनस बन के निकलना चाहता है, तो HCl पहले निकाल दो तो Cl प्लस बनेगा और OH माइनस। सर ये हम कैसे पता लगाएंगे? बहुत सिंपल है। मैं पहली क्लास से कहता आ रहा हूं, बेचैनी जहां रिएक्शन वहां। क्यों दोस्तों? बेचैनी जहां रिएक्शन वहां। और दूसरी बात मैं बार बार आप लोगों से एक चीज कह रहा हूं कि भैया all reaction are acid base reaction, बेचैनी जहां रिएक्शन वहां, all reaction are acid base reaction. C double bond C है, और अगर सी डबल बॉन्ड सी है तो ये एक न्यूक्लियोफाइलिक सेंटर है। अगर ये न्यूक्लियोफिलिक सेंटर है यानी ये इलेक्ट्रॉन रिच सेंटर है तो ये किसी प्लस को ही अपनी तरफ बुलाएगा, और अगर ये किसी प्लस को ही अपनी तरफ बुलाएगा तो बड़ी कमाल की बात है कि हमें प्लस ढूंढना है कहाँ है, और प्लस कैसे हो सकता है, सी एल सी एल था और एच टू ओ था। यहां पर इस तरह विजुअलाइज करना शुरू करो, आसानी के साथ चीजें होनी शुरू हो जाएंगी। सबसे पहले देखो इसको हटा दो, ये सी एल प्लस है और ये ओ एच माइनस, पहला अटैक प्लस वाला ही करेगा, इसको यहाँ पर वैसे ही लगाओ। नॉर्मली हम कहते हैं ना कि ये बॉन्ड यहाँ मूव करेगा, इस पर माइनस आएगा और ये जाएगा, ठीक है, चिल। आपको अपने दिमाग के अंदर इस विचार को बैठाना है, और बोर्ड में तो आपको जैसा लिखना है वो तो है ही, और जो आपका कंपटीशन टेस्ट है वहां तो आपको सही उत्तर तक पहुंचना है। अपने दिमाग में ला के बैठो, सही सीक्वेंस सोच रहे हो, कोई गलत नहीं सोच रहे। ये माइनस इधर आता है, फिर ये प्लस जाता है। आप ये सोचो ना, यहाँ प्लस आया और यहाँ भी दे दिया इसने, और यहाँ सी एल लगा। पहला अटैक तो इलेक्ट्रोफाइल का ही है, इसलिए इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन है। पहला अटैक अगर न्यूक्लियोफाइल का होता तो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन होता, पहला अटैक इलेक्ट्रोफाइल का है तो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन है। क्लियर है मेरे दोस्तों? अब यहां प्लस आया तो इस पे आके लग जाएगा OH। लो जी, कहानी खत्म। एडिशन हुआ है सिंपल। OH माइनस आया था ना, इलेक्ट्रोफाइल ने पहले अटैक किया था, तो डरना मत। अगर Cl2H2 है, Br2H2O हो जाए तब भी यही है। और अगर मैं आपके साथ और खेल लूं, अगर ऐसा सवाल आपको दे दिया जाए, लो जी ICl डाला है, अब क्या बनेगा? ICl डाला है, क्या बनेगा दोस्तों? हम यार देखो, I और Cl, याद है ट्वेल्थ की एनसीईआरटी में पी ब्लॉक एलिमेंट में एक सवाल दिया है कि I2 और ICl कौन ज्यादा रिएक्टिव है? भाई रिएक्टिव वही है जो जिसके अंदर पोलैरिटी है। I2 होमोएटॉमिक स्पीशीज है, ICl हेटेरोएटॉमिक स्पीशीज है, दोनों के बीच में पोलैरिटी रहेगी, पोलैरिटी रहेगी, रिएक्टिविटी रहेगी। I लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है, Cl मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो I क्या करेगा? I प्लस चार्ज एकोमोडेट करेगा विद रिस्पेक्ट टू क्लोरीन। तो बस फिर इस पे प्लस, इस पे माइनस, इसको यहाँ लगाओ, प्लस यहाँ लगाओ, और सिंपल तरीके से आई यहाँ, Cl यहाँ। आसान है बिल्कुल। संदीप महेश्वरी जी कहते हैं ना आसान है, हाँ जी बिल्कुल आसान है, कोई मुश्किल नहीं, क्योंकि सोच का फर्क है। अपनी सोच को क्लियर रखोगे तो आसान लगेगा। अब एक सवाल देता हूं आपको, चलिए सी से ब्लैक पेन नहीं है, ब्लू से ले ले, रेड से ले लेते हैं। चलो C six H six. सवालों के साथ समझेंगे और मजा आएगा। एक बच्चे ने कहा भी था कि कुछ सवाल दे दीजिए सर। बेटा सवाल एनसीईआरटी में बहुत हैं, सवाल जेईई मेंस के प्रीवियस क्वेश्चन बहुत हैं, ऑर्गेनिक के सवाल पुराने जो पेपर हैं जेईई एडवांस के उसके भी बहुत हैं। मैं चाहता हूं कि आप सॉल्व करें, करते चले जाएं और वो जो डाउट आ रहे हैं वो कमेंट बॉक्स में डालते चले जाएं, उन सवालों को मैं डिस्कस कर लूँ। अब आपने करते चले जाना है। मैं हमेशा से फॉलो करने के खिलाफ हूं, आप मुझे फॉलो मत करो, आप मेरे सब, आप मेरे साथ चलो, क्वेश्चन करते चलो, मेरे से जो हेल्प चाहिए वो कमेंट बॉक्स में डालते चले जाओ, मैं वो हेल्प करता जाऊँ। अभी बच्चे ने डाला भी है, वो सीबीएसई के लिए डाला है, बेटा मैं सीबीएसई के लिए वीडियो भी डाल दूंगा, डोंट वरी। थोड़ा वक्त लगता है बच्चों की, बहुत सारी चीज़ें हैं साथ में। तो अब हाँ, मैं सवाल बता रहा था, इसको देखो जरा। अब यहाँ पर लिख दिया अनहाइड्रस AlCl3, सोचो क्या होगा इसमें। बच्चों जरा ध्यान से देखना, ये तो Cl को ही खींचेगा, ये तो आपका बेंजीन है। अब यहां पर क्या हुआ, CH33 है तो ये टर्शरी कार्बन हो गया है, इस वाले पे Cl था, ये चला गया है, तो यहां पर प्लस आ गया। अब वही रीअरेंजमेंट की दास्तान, ये प्लस यहां लगा है, ये ठीक वैसा ही है कि आप भूखे बैठे हैं, याद करो रीअरेंजमेंट समझाया था, आप भूखे बैठे हैं, तीन दोस्त हैं आपके, आप इधर बैठे हैं, कौन है, आप तीन दोस्त हो, आपको मिला के रादर, आप सबसे कोने में बैठे हो, बीच में आशीष है, इधर सौरभ है। अभी आप खाली आशीष के टिफिन से सैंडविच खा रहे हो, सौरभ आलू पूरी लाया है, खा सकते हो, बशर्ते कि बीच में आ जाओ। आपने आशीष को बोला, आशीष आ यार तू इधर आ जा, मैं बीच में आ जाता हूँ, सौरभ का टिफिन भी शेयर कर लूँगा, तेरा भी। आशीष शिफ्ट हो गया, वन टू शिफ्ट हो गया, तो वो वन टू आशीष शिफ्ट होगी। ठीक वैसे ही यहां पर ये प्लस था, इसने अपने पड़ोसी कार्बन से कहा दोस्त किसी तरह मुझे अपने पास ले लो, मैं ज़्यादा स्टेबल हो जाऊंगा। अभी तो मैं एक ही कार्बन से अटैच्ड हूँ, प्राइमरी हूँ, यहाँ जाऊँ तो हो जाऊंगा। कार्बन कहेगा मेरे पास हाइड्रोजन तो नहीं है, तो मिथाइल से रिक्वेस्ट कर। इसने इस मिथाइल से रिक्वेस्ट करी, मिथाइल यहाँ से हटके यहाँ आया, वन टू मिथाइल शिफ्ट हो गए। बहुत ही मजेदार। अब बच्चों यहां पर जब वन टू मिथाइल शिफ्ट हुआ तो ये क्या बना, ये मिथाइल इधर और प्लस इधर, ये मिथाइल इधर। अब प्लस यहां स्टेबल है, इलेक्ट्रोफाइल यहां स्टेबल है, तो बेंजीन पे यही वाला जाएगा। देखें ध्यान से, डन है दोस्तों। जिस पे प्लस स्टेबल हो गया वो चला गया। अब देखो, अगर मैं आपसे कहता थिंक अबाउट, अगर मैं आपसे पूछता हूं all possible products of this reaction, सोचो एडिशन रिएक्शन कर चुके हो, नेम रिएक्शन पे आ रहे हो, कोई बात नहीं, ये सोचो। देखो दोस्तों, अगर कॉपी पे कर लिया है तो ध्यान से देखो, बेचैनी यहां है, इसने अटैक करना है। अब ये H plus अगर बेंजीन के H plus पे अटैक करता है तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, H plus H plus same ही रहनी कहानी। ये अगर यहाँ वही चीज कहानी यहाँ पर, तो ये प्लस, आहा, अब देखो मजे की बात, यहाँ पर बी आर माइनस भी है और यहाँ पर बेंजीन भी है, और दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज। यही सोच डेवलप करनी है दोस्तों, यही दिमाग में लगाना है, दोनों के दोनों, all reaction are acid base. मजा यही है, दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन रिच हैं, ये प्लस उन दोनों को ले सकता है, बी आर भी लग सकता है, बेंजीन भी लग सकता है, बट ये मेजर होगा, माइनर वाला भी काउंट करो। अगर वो टोटल नंबर वाला सवाल आ जाएगा ना कि न्यूमेरिकल वाला जो क्वेश्चन आता है जेई में, तो सारे गिनने पड़ेंगे, फिर तो ये भी है और फिर ये भी है। समझ में आ गई बात? हाँ, ये मेजर माइनर वाला कॉन्सेप्ट है। आनंद यही है जिंदगी में, समझते चलो। कुछ पल्ले पड़ा दिमाग में। इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन इस तरह से पूछी गई है। हमने काफी रिएक्शंस अभी तक समझी हैं एसिड बेस के लेवल पे और हर तरीके से। क्या ग्रिग्नार्ड का एडिशन भी एसिड बेस है? हाँ जी, मैं हमेशा कहता हूँ सारी रिएक्शन एसिड बेस है, सोचने की कमी है आपकी। जरा देखो, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन आपने देखा ही था बच्चों, देखते चलो क्योंकि सवाल अब आपके साथ डिस्कस करने हैं। एक दो दिन थोड़ा सा क्लास में डिले हुआ है, मैं उसके लिए तहे दिल से माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन आप जानते ही हैं एक दिन तो सिस्टम ही ब्रेक हो गया, पता नहीं क्या चल ही नहीं रहा था। अब जरा देखना बच्चों, अब इन कॉन्सेप्ट्स के ऊपर सवाल सबसे ज़्यादा है। ये ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं। अब फिर वही कहानी, फिर वही दास्तां, रिएक्शन वहां बेचैनी जहां। मैग्नीशियम की वजह से आर पे है माइनस, एक्स पे है माइनस। हम अपने जैसे लोगों में मिल पाते हैं, अपने जैसे लोग, वही है ना, लाइक डिसॉल्व लाइक। एक स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस के साथ जो जाके जुड़ेगा और एक वीक एसिड वीक बेस के साथ, एक इलेक्ट्रोफाइल एक न्यूक्लियोफाइल के साथ। ओके दोस्तों, अब आपसे मैं एक सवाल करता हूं, आर पे भी माइनस है और एक्स पे भी माइनस है, एक्स माने हेलोजन। आपके हिसाब से इन दोनों में से बेटर न्यूक्लियोफाइल कौन होगा?
इलेक्ट्रॉन रिच दोनों हैं। I am talking about कि बेटर न्यूक्लियोफाइल कौन होगा। मैंने आपके साथ यहीं इसी प्लेटफॉर्म पे डिस्कस किया है इलेक्ट्रोफाइल न्यूक्लियोफाइल के विषय में जब बात कर रहे थे, और बिल्कुल सबसे पहले बेस और न्यूक्लियोफाइल का जब हमने डिस्कशन देखा था, बेस और न्यूक्लियोफाइल दोनों इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज होते हैं, बट बेस वो होता है जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, जो कंजूस ज़्यादा है, जिसकी कंजूसी कम है, जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है, वो बेटर न्यूक्लियोफाइल रहेगा। तो बच्चों ये जो कार्बन है, क्योंकि कार्बोनाइल कार्बन है, है ना, इस पे हमेशा से एक पोलैरिटी रहती है, ओ पे माइनस, सी पे प्लस, हमेशा से पोलैरिटी है। क्या किया जाए फिर? कुछ नहीं करना भैया, ये इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर है और एल्डिहाइड कीटोन्स के अंदर हमेशा से ध्यान रखना, ये जो कार्बोनाइल कार्बन है यही इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर है और यही जनक है सारी रिएक्शंस का, क्योंकि बेचैनी इसके अंदर आ रही है। तो हमारी सोच इस तरह रखेंगे। तो अब देखो मेरे बच्चों, ये न्यूक्लियोफाइल है, ये बेस है, ये इलेक्ट्रोफाइल है, तो न्यूक्लियोफाइल को ही जाना है इलेक्ट्रोफाइल के पास। चल चलें, ये बन गया। पहला स्टेप जब आपके दिमाग में क्लियर होता है तो आगे के स्टेप धीरे धीरे समझ में आने शुरू हो जाते हैं। यहाँ ओ पे माइनस, ये आर, और यहाँ पर एच था, ओ पे माइनस हो गया। एम जी कहता है हम क्या बावले हैं, हम भी आएंगे, हमने अपना माइनस चार्ज छोड़ा है गुरु, है ना, हम थोड़ी छोड़ देंगे, हम भी तो जुड़ेंगे। जुड़ लो भाई, आप जुड़ेंगे तभी तो रिएक्शन आगे चलेगी। अब ये दास्तां यहां तक हो गई, इसमें डाल दिया जल। देखो बेटा फिर पहला क्या हुआ इसमें भी, मैं चाहता हूं कि आपका दिमाग इस तरह खुले इस सोच के साथ, सी डबल बॉन्ड सी भी एक अनसैचुरेशन है। हम जानते हैं अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन क्लास टेन से पढ़ते आ रहे हैं। सी डबल बॉन्ड सी एक अनसैचुरेशन है। अनसैचुरेशन जहां होगी वहां पर एडिशन तो होना ही है, लाजमी सी बात है, लेकिन एडिशन होगा, डबल बॉन्ड है तो मतलब एक कार्बन पे प्लस और एक पे माइनस, लेकिन क्योंकि C double bond C electron density ज़्यादा दिखा रहा है, न्यूक्लियोफिलिक नेचर दिखा रहा है, तो उस पर अटैक करने कौन चला आएगा? इलेक्ट्रोफाइल। तो वो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन दिखा रहा था। अच्छा, सी डबल बॉन्ड सी के साथ ही विजुअलाइज करो सी डबल बॉन्ड ओ, अब एक कार्बन की जगह ऑक्सीजन आ गया। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की तो डेफिनेशन ही ये कहती है कि this is the study of hydrocarbon and their derivatives. तो अब ओ आ गया। अब ओ बहुत ज़्यादा जल्दी से लोगों के साथ शेयरिंग करने में यकीन नहीं रखता, तो ओ पे जो माइनस होता है उस पर अटैक करने इलेक्ट्रोफाइल नहीं आ सकता। हाँ, जो सी पे जो प्लस होता है उस पर अटैक करने न्यूक्लियोफाइल आ सकता है। तो जहां सी डबल बॉन्ड सी में इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन हो रहा था, वहां सी डबल बॉन्ड ओ में न्यूक्लियोफिलिक एडिशन होगा।
I think my point is clear to each and every one of you. देखना इस तरह शुरू करो, सारी ऑर्गेनिक के हर एक पेज को नहीं देख सकते, सवाल करने के तरीके देखना है तो इसी चीज़ पे, इसी फिलॉसफी पे चलते चले जाओ, शॉर्ट में होता चला जाएगा। तो यहाँ पर भी अगर आप देखो, जरा ध्यान से विजुलाइज करो बच्चों, ये सी डबल बॉन्ड ओ था, जब सी डबल बॉन्ड सी था तो एक चीज इसको मिली थी, एक चीज इसको मिली थी और एक बॉन्ड हट गया था। अब भी ये हुआ है, एक चीज इसको मिली है, एक इसको मिली है, बॉन्ड हट गया, इसको मिला है आर, इसको मिला है M G X, M G X, M G X, ठीक है जी। तो एम डी एच के फाउंडर आपको बताइए अब नहीं रहे, बहुत मेहनती आदमी, बहुत ही ज़्यादा, कहाँ से कहाँ अपने आप को लेके गए। वो ये दर्शाते हैं कि प्रॉब्लम के कहानी चलते रहोगे तो कुछ नहीं होगा। तो दोस्तों अब यहाँ एच टू ओ डाला, एच टू ओ डाल के एच प्लस और ओ एच माइनस, एम जी ने देखा, एम जी को तो ज़्यादा कंसंट्रेटेड नेगेटिव चार्ज पसंद है, यानी अगर देखा जाए तो बेसिक थोड़ा सा उसको ज़्यादा पसंद आएगा क्योंकि वो स्ट्रॉन्ग मेटालिक है। वो ओ एच को लेके भागा, मैं तो भागा ओ एच लेके और एच प्लस यहाँ लग गया। अब देखो कार्बन और ऑक्सीजन के बीच डबल बॉन्ड था, कार्बन को मिला आर, ऑक्सीजन को मिला एच। कोई दिक्कत बच्चों? क्लियर है? मिलना भी यही था। कार्बन और ऑक्सीजन में ऑक्सीजन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव था तो उस पर नेगेटिव चार्ज सस्टेन होना था, तो H plus तो वहीं जाना था और आर माइनस इधर आके लग गया। कोई दिक्कत तो नहीं, बिल्कुल सिंपल बात थी, वही प्रोडक्ट आया। कॉमन सेंस की बात यह कि जिस कार्बन पे डबल बॉन्ड ओ था उसी कार्बन पे आर लगा, उसी कार्बन पे एच लगा, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन हो गया, कोई दिक्कत नहीं है जी यहाँ तक। और मैंने आपको एल्डोल के विषय में तो समझाया ही था ये बात। दोस्तों अब जरा सोचना कि भाई एसिड बेस की बात करी, कॉम्बिनेशन की बात करी, मेरे पास अब ये दो एल्डिहाइड्स हैं, ठीक है, और यहां मैंने डाल दिया है कंसंट्रेटेड NaOH। जानते तो आप सब हैं इस रिएक्शन को, लेकिन क्या आप समझ रहे हैं मैं क्या देना चाह रहा हूं सवाल में, वो देखना है मुझे। जानते आप सब हैं रिएक्शन, चलिए करते हैं क्या कर पाएंगे इसमें। एक मिनट सोचो क्या हो सकता है, बट अब अपने पुराने ज्ञान से नहीं, जो मैंने आपको अभी बताया उस ज्ञान से सोचो, तब देखते हैं क्या होगा।
सोचो सोचो भाई, OH माइनस तो आएगा ही आएगा, वो अटैक तो करेगा ही करेगा, है ना। और यहां पर ये कार्बोनाइल बॉन्ड है तो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन तो होना ही होना है। तो चलिए कर देते हैं न्यूक्लियोफिलिक एडिशन। यहां O माइनस, यहां OH, यहां H। डन है बच्चों, कोई दिक्कत? ये बना पहला स्टेप, ये हुआ। बट अब मॉलिक्यूल पे नेगेटिव चार्ज है, मेरी बात ध्यान से सुनो, अब मॉलिक्यूल पे नेगेटिव चार्ज है। Now this molecule wants to get rid of this negative charge. How it is possible? How can we get rid of this negative charge? This is what we need to understand कि अब अगर ये ऑक्सीजन वापस बॉन्ड बनाता है तो कहता है OH तू निकल सकता है क्या? ना रे, मैं तो अभी आया हूं, अभी अभी तो आए हो, तो अभी अभी तो आया है भैया, क्यों जाएगा? क्या किया जाए? चार्ज भी हटाना है नेगेटिव। अरे कोई बात नहीं, गरीब आदमी है ना एच, मारो लात भगाओ बेचारे को, और क्या है, दुनिया है ही बेदर्द। कमजोर रहोगे तो दुनिया लात मार के भगा देगी, जैसे मर्जी यूज कर लेगी। हाइड्रोजन बनना चाहते हो ये तुम्हारी मर्जी है। H C double bond O O H plus H minus. पहला स्टेप बच्चों इस मैकेनिज्म का ये हुआ कि ओ एच माइनस ने ऐड किया अपने आप, और सेकंड स्टेप था H माइनस का निकल जाना। H माइनस का निकल जाना ही रेट डिटरमाइनिंग स्टेप है, यही मुश्किल बात है क्योंकि अब ये दूसरे मॉलिक्यूल पे जाएगा। ये और कठिनात्मक सवाल होता जा रहा है क्योंकि अब ये जो H माइनस है ये इस पे जाएगा, ओए होए होए होए, इस पे जाके इसको, ये दो H थे, एक H और चला गया और O पे नेगेटिव, क्योंकि H यहाँ जाएगा माइनस लेके तो ऊपर जाएगा वो, तो C H three O minus generate होगा। C H three O minus एक स्ट्रॉन्ग अब बेसिक नेचर शो करेगा और ये एसिड है तो इससे H प्लस खींच लेगा, तो बनेगा क्या? <clears throat> सी एच थ्री ओ एच, इसने इसका H प्लस खींचा है, यहाँ माइनस है वो Na आके लग जाएगा, तो मुझे मिलेगा H C double bond O O N A plus C H three O H, and this is my Cannizzaro reaction.
रिएक्शन में नाम याद होने बहुत ज़रूरी हैं मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से। बच्चों देखते जाओ, देखो कॉन्सेप्चुअली अगर मैं जाऊं तो सिर्फ मुझे मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से रिएक्शन के नाम याद होने बहुत ज़रूरी है। एडवांस में तो बेटा वो क्वेश्चन ही पूछेगा, चाहे वो नेम रिएक्शन से पूछ ले चाहे वो कैसे पूछ ले। इसमें एक चीज़ ध्यान रखो, यहाँ पर ये एल्डिहाइड था और इस पे अल्फा एच नहीं था, एल्डोल में एसिडिक एच था तो पहले वो निकल गया था। क्लियर है? यहाँ पर एसिडिक एच नहीं है तो मजबूरी है किसकी, ओ एच माइनस की, कि बेचारा क्या करे, है तो बेस, कुछ ना कुछ तो करना है, तो ये करने आ गया। ठीक है, कोई टेंशन तो नहीं। चलिए <coughs> सॉरी, ये एल्डिहाइड से बना एसिड, ये एल्डिहाइड से बना अल्कोहल, सेल्फ रिडॉक्स हो गई है, अपने आप को ऑक्सीडाइज कर लिया, अपने आप को रिड्यूस कर लिया। कैनिज़ारो सेल्फ रिडॉक्स रिएक्शन। अब जब ये कर रहे हो तो एक सवाल भी करो आप, क्योंकि इन क्लासेस में मेरे साथ प्रैक्टिस भी तो करते चलनी है आपने, तभी तो कुछ होगा, नहीं तो एकदम से तो सवाल होंगे नहीं आपसे। चलो करो बेटा, ये देखें क्या तोप चलाते हो। हर्ष, आपने मुझसे कहा कि फिजिकल केमिस्ट्री के भी डालो, तो मैं आप लोगों से जानना चाहता हूँ कि जैसे मैं ऑर्गेनिक के डाल रहा हूँ, ऑर्गेनिक के सवाल भी आप लोग करेंगे मेरे साथ, तो क्या इसके साथ साथ ही फिजिकल के भी डालूँ? क्योंकि हम फरवरी वाले जेई मेंस को पहले टारगेट करेंगे, तो उसके हिसाब से चलूँ पहले। ये बच्चों आप मुझे एडवाइस करना, आई नीड योर ओपिनियन कि या तो मैं फरवरी वाले मेंस को पॉइंट ऑफ व्यू लेके चलूँ पहले, क्योंकि मैंने तो इसको एडवांस के पॉइंट ऑफ व्यू से लेके चला है, बट बच्चों अगर मेंस अच्छा हो जाएगा तो एडवांस के लिए हम फिर आगे हमें बूस्ट अप मिल जाएगा। तो मेरा आपसे ये मानना है कि वैसे आपको ये बताना भी क्लियर था कि हम चलते जाते हैं एडवांस के लिए तो मेंस भी हो जाएगा, बट अगर इन पर्टिकुलर आप चाहते हो कि मैं मेंस के लिए ही आने वाले पच्चीस तीस दिन मेंस के लिए ही बहुत जान लगा के उसको ही कराता जाऊँ, क्योंकि देखो प्रॉपरली मैं उस हिसाब से टाइम भी डिस्ट्रीब्यूट कर पाऊँगा, क्योंकि टाइम आप देख ही रहे हो कम, निकल पाता है और सारी चीज़ों से, ठीक है। तो फिर भी मैं मैक्सिमम टाइम दे पाऊँगा। तो मेंस को अगर टारगेट करना है पहले फेब वाले तो बता दो, जो सीबीएसई वाले बच्चे कह रहे हैं उनके लिए अलग से मैं टाइम निकाल के दूंगा, बट वो आफ्टर पच्चीस छब्बीस के बाद। अभी तक थोड़ा और एक प्रोजेक्ट है मेरा, तो अगर आप चाहते हैं तो मैं मेंस को पहले टारगेट करता हूँ और एडवांस की चीज़ें भी धीरे धीरे बीच में बताता रहूँगा, जैसे क्वेश्चन ये करता हूँ। देखो अभी वाला क्वेश्चन कितना आसान है भाई, एन ए ओ एच है, मुझे बच्चों कुछ नहीं पता, मुझे खाली इतना पता है कि all reaction are acid base, और ये ओ एच माइनस निकालेगा तो इसे एसिडिक एच चाहिए क्योंकि all reaction are acid base. अब ये वाला एच एसिडिक है, ये वाला एच एसिडिक है, समवॉट ये भी एसिडिक हो जाएगा, <coughs> इसके बगल में है। लेकिन अगर मजा यही है, एक दो तीन चार, इस वाले एच को निकाल के यहां माइनस लगाऊं और इस वाले माइनस को इस वाले कार्बन पे अटैक कराऊं तो देखें क्या होता है। यहां हुआ ये O माइनस, एक दो तीन चार, एक दो तीन, दो तीन चार, चौथा कार्बन ये रहा और इसने इसके साथ बॉन्ड बनाया, एक दो तीन चार कार्बन ये रहे, एक दो तीन चार कार्बन ये रहे, इसने यहां जाके जोड़ा। एल्डोल ही तो करा है मेरे दोस्त, और ये इधर है तो ये डबल बॉन्ड इधर है, डबल बॉन्ड हो ये यहाँ लगा है तो ये तो ये रहा, एक दो तीन, एक दो तीन, तीसरे पे ये था, ये बना बीटा हाइड्रोक्सी बन रहा है क्योंकि इसके लिए अल्फा और ये बीटा, बीटा पे OH लगा हुआ तो ये OH लगा हुआ। क्लियर है बात? और अगर ये OH हट भी जाए, क्योंकि टेम्परेचर थोड़ा बढ़ा दूं, लो टेम्परेचर पर ये तो बनता है एल्डोल, ये इधर हुआ तो यहाँ ये डबल बॉन्ड लाना चाहेगा। क्यों लाना चाहेगा डबल बॉन्ड? रेजोनेंस हो जाएगा। अब क्योंकि ये with in a molecule aldol हो गई है, इसे कहते हैं इंट्रा मॉलिक्यूलर एल्डोल रिएक्शन। कितना सिंपल था, क्या बड़ी बात थी इसमें, आसान है। चलिए अब दोस्तों एक और देखते हैं। और यहां डाल दिया है मैंने H plus. अब क्या हो सकता है सोचो।
एक मिनट दिमाग लगाया करो, जब बैठते हो मेरे साथ तो दिमाग लगाया करो। देखो बच्चों, ये H plus यहाँ लोन पेयर अटैक करेगा, ये H2O निकलेगा, प्लस इस पे आ जाएगा। अब देखो ध्यान से देखना बच्चों, ये कार्बन इधर था, इस कार्बन पे प्लस आ गया, ये कार्बन है, ये कार्बन है, ये कार्बन है, ये प्लस वाला कार्बन इस कार्बन से कहता है दोस्त क्या शिफ्ट कराओगे, मैं ज़रा स्टेबल हो जाऊंगा। ठीक वैसे ही अभी जैसे मैंने पहले शिफ्ट कराया, मिथाइल शिफ्ट कराया, क्या यहां पर हो सकता है? विजुअलाइज करना दोस्तों एक कमाल की चीज है। ये जो प्लस है, अगर ये प्लस यहां आना चाहता है तो इसके साथ में ये जो मिथाइल है उसको यहां आ जाना चाहिए। मिथाइल शिफ्ट हो गया और ये बॉन्ड ब्रेक हो गया, तो एक दो तीन चार पाँच छः, अरे पांच की रिंग छह की हो गई। अरे यही तो रिंग एक्सपेंशन है। रिंग एक्सपेंशन कोई और बड़ी चीज नहीं है दोस्तों। अब बना लो ये कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, इस पे ये लगा, इसी प्लस आ गया, चार पाँच छः, चार पाँच छः, ये बन गया, खत्म। अब क्योंकि प्लस यहां पर आ गया तो क्या हो सकता है, कोई और नेगेटिव चार्ज वाली चीज है नहीं है, तो एलिमिनेशन करा दो। इसी को बोलते हैं बेटा रिंग एक्सपेंशन। कितना सिंपल है, कितना प्यारा है ये प्यार, कितना आसान भैया, कुछ भी नहीं है यार। रिंग एक्सपेंशन हो गया, मिथाइल शिफ्ट तो है, और क्या है। अब वो आपसे पूछता है हाइड्रेशन रिएक्शन के विषय में भी, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन में हाइड्रेशन भी पूछेगा, किसमें हाइड्रेशन होगा या नहीं होगा। नॉर्मली अगर किसी भी हाइड्रोकार्बन के अंदर पानी डालेंगे, हाइड्रोकार्बन कह रहा हूँ, किसी भी एल्डिहाइड या कीटोन में पानी डालेंगे तो भैया होना तो यही है, फिर वापस ये इधर चला जाएगा। इक्विलिब्रियम कंडीशन में ये स्ट्रक्चर इतना स्टेबल नहीं, क्योंकि वापस ये इधर, वापस ये कहेगा OH माइनस को लेके निकल जा भाई, या फिर अब आपको सर ये कैनिज़ारो में क्यों नहीं हुआ था, भाई देखो ऐसा है, ये वाटर मीडियम है, वो प्योर बेसिक मीडियम भी था और उसमें भी काफ़ी मैकेनिस्टिक अप्रोचेस हैं जो अभी हमें कोई इतनी ज़रूरत नहीं है। तो नॉर्मली जेमिनल जो डायोल होते हैं वो एल्डिहाइड बना देते हैं कुछ को छोड़ के।
अब उसको समझने का एक बहुत बढ़िया आपको तरीका बता रहा हूं। इसमें एच टू ओ डाला है और ये बना है। अब यहां मजा ये है बच्चों, ये फॉर्म स्टेबल कि ये फॉर्म स्टेबल। आप देख सकते हैं कि because of this three electron withdrawing group यहाँ पर न्यूक्लियोफिलिक एडिशन के चांसेस थे और हुआ है। बट ऐसे भी देख सकते हो समझने के लिए कि देखो यहाँ पर <coughs> इन तीन का इन तीन की वजह से प्लस चार्जेस कार्बन पे ज़्यादा है और इस पे ही प्लस है, तो इन दोनों में रिपल्शन अधिक है और रिपल्शन अधिक होने की वजह से अनस्टेबल है स्ट्रक्चर। भाई दो बंदे आपस में गाली गलौज कर रहे थे, लड़ रहे थे, एक को आप जानते थे, आपने छोड़ना रमेश क्या रखा है इसमें, चैतन्य तो बोलता ही रहता है, कहाँ तक सोचता रहेगा उसको, आदत है उसकी बुराई करने की, आदत है उसकी लड़ने, कहाँ तक सोचेगा, चल छोड़ अपने काम पे ध्यान दे। तो ये चीज़ हुई ना। अब रमेश भी चैतन्य के साथ बुराई करने लगे, उसके साथ बहसबाजी में लग जाए तो क्या फ़ायदा रहेगा, है ना। तो इसका मतलब यहाँ पर इस पे ही प्लस, इस पे ही प्लस, दोनों भयंकर लड़ रहे थे। आपने एक को समझाया, एक का प्लस चार्ज थोड़ा कम किया, इस पे डबल बॉन्ड ओ था और दोनों तरफ ओ एच ओ एच से कम हो गया, तो लड़ाई थोड़ी कम हो जाएगी, रिपल्शन थोड़ा कम हो जाएगा, स्टेबिलिटी थोड़ी बढ़ जाएगी, तो ये ज़्यादा स्टेबल हो गया। तो ये हाइड्रेशन कर देता है। बच्चों आप लोगों के लिए अब एक सवाल रहा, कौन कौन से और ऐसे हैं जो हाइड्रेशन करते हैं। और अब आप लोगों को एक बार 12.13, 12.12, 12.15 और 12.17 फिर समझना है इसी अप्रोच से, और 12.7 भी जो मैंने आज क्लास में बताई है एनसीईआरटी का, जेईई मेंस के लिए चाहते हो तो। और जो क्वेश्चंस मैंने बताए हैं इसको जरूर करना है। कुछ क्वेश्चंस लेके फिर आऊँगा, अमाइन से क्वेश्चन भी कराऊंगा अगले सेशन में। अभी के लिए इतना ही दोस्तों। जिन्होंने अभी तक चैनल SUBSCRIBE नहीं करा कर लो। आप लोगों ने मुझे बताना है, हर्ष आपने ही बताना है क्या फिजिकल के भी साइड बाय साइड डाल दूं कुछ ऐसे वीडियोस जो हेल्प कर जाएं मेंस के लिए भी। और क्योंकि थोड़ा वक्त मुझे जिस दिन ज़्यादा वक्त मिलेगा उस दिन मैं और लंबे वीडियो डालूंगा। सवाल जरूर करने हैं 19 और 20 के जेईई मेंस के सवाल मैं यहाँ पे डिस्कस करूँगा आपके ऑर्गेनिक वाले भी, जो मुझे उम्मीद है कि 21 में भी आएंगे। तो आज के सबा बच्चों ही रखते हैं। जिन्होंने अभी तक चैनल SUBSCRIBE नहीं करा कर लो, SHARE कर दो ताकि और बच्चे भी देख सकें। कंटेंट आपको यहाँ पर मैं सारा इंपॉर्टेंट कंटेंट जरूर दूंगा, डोंट वरी। चलो बच्चों मिलते हैं फिर अगले सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार।